हेलो बच्चों, उम्मीद है आप बहुत ही अच्छे होंगे और अपनी NEET की प्रिपरेशन बहुत अच्छे ढंग से कर रहे होंगे। इसी में आपको सपोर्ट करने के लिए मैं ये डिटेल्ड वीडियो की सीरीज आपके लिए चला रहा हूँ और इस सीरीज पर पूरा आप रिलाई कर सकते हैं क्योंकि मैं इसमें सब कुछ फुल कोर्स कवर कर रहा हूँ टॉप क्वालिटी का। इसके बाहर से NEET में एक भी क्वेश्चन नहीं आने वाला। क्यों? क्योंकि भाई फुल सिलेबस जब पढ़ा ही रहा हूँ तो सिलेबस से बाहर थोड़ी पूछा जाएगा। और इसका जो कंटेंट है वो सुपर गोल्ड क्वालिटी कंटेंट है, तभी इसका नाम मैंने गोल्ड सीरीज दिया है, जिससे कि आप इसका ट्रमेंडस फायदा ले सके। तो हम लोग, अ, क्लास 11th physics के last chapter wave optic wave motion पर है और उसका छठा पार्ट करेंगे, जिसमें हम लोग जो स्ट्रेस्ड, अ, वायर होता है, स्ट्रिंग होती है, उसमें Vibration को एनालाइज करेंगे और देखेंगे कि NEET के लिए कैसे सवाल बन सकते हैं। ये वीडियो स्पेशली डिजाइंड वीडियो है NEET वाले बच्चों के लिए, ना ये 12th के लिए ना ये जेई के लिए, तो आप इसका ट्रमेंडस फायदा उठा सकते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि फिजिक्स आपको आसान भाषा में समझ में आए, वीडियो देखकर numerical निकलने शुरू हो जाए, तो झट से Arvind Academy NEET channel को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट। चलिए बात को स्टार्ट कर लेते हैं। तो ये रहा wave motion, specially designed video है ये NEET के लिए बेटा। और आज हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं part 6 का। इसके पहले के पार्ट या पहले चैप्टर्स के वीडियो आपको देखने हैं तो उनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में लगा रहा हूं, क्लिक करके आप देख सकते हैं, जिसको आप, आपको देखने में असुविधा ना हो। और Vibration of stretched string इसकी चर्चा करेंगे। कई बच्चे कहते हैं सर जो आप पढ़ा रहे हैं उसका पीडीएफ मिल जाए तो बड़ी आसानी होती है, तो कोई दिक्कत नहीं है। Arvind Academy NEET Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, वहां पर मैं इसका पीडीएफ बराबर अपलोड कर देता हूं। और कुछ बच्चे मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो Arvind Academy app है, यहां पर आप इसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, क्लिक करके डाउनलोड करें, store section में जाएं, वहां NEET के लिए कई बढ़िया मटेरियल आपको मिलेंगे जो आपकी NEET की जर्नी को काफी आसान कर देंगे और आपके डॉक्टर बनने का सपना पूरा करा देंगे। तो आप उन मटेरियल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं और NEET में सिलेक्शन अपना पक्का कर सकते हैं। चलिए बात को स्टार्ट करते हैं, पढ़ाई जो जिस वजह से ये वीडियो बन रहा है। तो शुरुआत हो जाती है Vibration of stretched string. देखिए अगर कोई स्ट्रिंग है और स्पेस में है, बाउंडेशन कोई नहीं है, अनबाउंडेड एरिया है, अनबाउंडेड स्पेस है, तो उस समय वो किसी भी फ्रीक्वेंसी का या वेवलेंथ का Vibration प्रोड्यूस कर सकती है। लेकिन जब स्ट्रिंग को हम कंफाइंड कर देते हैं, कंफाइंड करने का मतलब एक तार लिया, <clears throat> दोनों सिरों पर इसको बांध दिया, उस समय क्या होगा, ये जो आपको फ्रीक्वेंसी देगी या ये जो इसको वाइब्रेट कराने पर जो फ्रीक्वेंसी मिलेगी या वेवलेंथ मिलेंगी, ये डिस्क्रीट मिलती हैं, सब तरह की नहीं मिलती हैं। तो कुछ तरीके की फ्रीक्वेंसी और कुछ तरीके की वेवलेंथ ही आपको मिलेंगी। हम लोग इस लेक्चर में क्या देखेंगे कि एक स्ट्रिंग दोनों एंड पर बंधी है तो क्या हो रहा है, एक एंड पर बनी है, एक एंड पर नहीं बंधी है तो क्या हो रहा है, और दो अलग-अलग स्ट्रिंग आपस में जोड़ दी गई हैं तो क्या हो रहा है। <laughs> ठीक है, तो चलिए आप समझ गए कि यहां पर इनका जो वाइब्रेशंस होगा वो discrete set of frequencies and wavelengths होने वाला है। यही बात इसमें लिखी है। सपोज करिए दो जगह पर ये बांध दी गई है और इसकी लेंथ हम लोग ले लेते हैं एल। तो आपको पता है कि इसमें जो फ्रीक्वेंसीज बनेंगी उसमें कुछ भी बने, नोड और नोड यहां किनारों पर बनने वाला है, क्योंकि यहां पे बांध दिया है तो इसका तो कोई मोशन होना नहीं, तो बंधा हुआ है। इस बात का ख्याल रख के ही सारी बात की जाती है जो इसके अंदर लिखा है। यही सब बातें लिखी जो मैंने आपको सरल भाषा में समझा दी हैं। अब देखिए यहां पर ये जो स्ट्रिंग थी जो ये बंधी थी, इनके बीच में मिनिमम तो लेंथ लैम्डा बाई टू हो सकती है। दो नोड के बीच का जो डिस्टेंस होता है भाई, इसके बीच में क्या हो सकता है जो, जो आपने स्ट्रिंग ऐसे बांध रखी है, ये मान लीजिए यहां पर बांध रखी है ऐसे, तो इन यहां और यहां तो नोड्स बनने ही हैं। हो सकता है इसके बीच में कोई और नोड ना बने, हो सकता है इसके बीच में कोई भी एक दो तीन चार पांच कितने भी नोड बन जाएं। तो हम ये सपोज कर लेते हैं कि इसके बीच में जो नोड्स बन रहे हैं वो एन है। अगर एन नोड्स हैं तो एक नोड के बीच का डिस्टेंस होता है लैम्डा बाई टू। अगर एन नोड्स बन रहे हैं तो इसमें एन लैम्डा बाई टू ये डिस्टेंस हो जाएगा जो कि लेंथ के बराबर हो जाएगा। होना तो लेंथ के बराबर ही है क्योंकि आप जानते हैं वायर को तो आपने बांध रखा है। और यहां से देखें लैम्डा निकालें तो ये टू एल अपॉन एन आ जाता है, और एन की वैल्यू कहां क्या है, एक दो तीन चार एंड सो ऑन। ये तो यहां से आप लैम्डा और इससे निकलने वाली फ्रीक्वेंसीज को पकड़ सकते हैं, यानी एन की वैल्यू पुट कर दीजिए और डिफरेंट डिफरेंट वेवलेंथ या डिफरेंट डिफरेंट फ्रीक्वेंसीज आप पकड़ते चले जाएंगे। कुछ बातें और देखते हैं जिसपे सवाल बहुत बनते हैं आपके। ये हैं लॉज, इंपॉर्टेंट है बहुत, laws of transverse vibration of a stretched string. ये जो लॉज हैं transverse vibration के, जो हम प्लग करके छोड़ रहे हैं, वाइब्रेट कर रहा है, इसके चार पांच लॉज हैं, इस पे सवाल बड़े पूछे जाते हैं और आपके यहाँ सुटेबल है, तुरंत निकल जाते हैं, ज्यादा कैलकुलेशन भी नहीं करनी। तो लॉ ऑफ लेंथ, तो अगर स्ट्रिंग में बाकी पैरामीटर हम कांस्टेंट रखें, केवल लेंथ की बात करें तो फ्रीक्वेंसी लेंथ के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। अगर आप लेंथ बढ़ा देंगे तो फ्रीक्वेंसी घट जाएगी, आप जानते ही हैं इसका मतलब। और इसी से आप L को F से मल्टीप्लाई करें तो FL बराबर कांस्टेंट, इसको लिख सकते हैं F1 L1 equal to F2 L2। क्या मामला था? लेंथ की स्ट्रिंग का लेंथ बढ़ाया, फ्रीक्वेंसी गिर गई, बाकी सारे पैरामीटर्स यहां कांस्टेंट है, केवल लेंथ की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये पहला लॉ। दूसरा बोलते हैं लॉ ऑफ टेंशन।
अब टेंशन को स्ट्रिंग में अगर हम बढ़ाते हैं, बाकी सारी चीजें कांस्टेंट रखे, तो फ्रीक्वेंसी पर क्या असर पड़ता है? तो देखिए फ्रीक्वेंसी अंडर रूट टेंशन के प्रोपोर्शनल होती है। जिसना अगर टेंशन आप चार गुना कर रहे हैं तो फ्रीक्वेंसी उसका अंडर रूट यानी दुगना बढ़ेगी, इस तरीके से। और इसी को F upon root T is equal to constant आप कर सकते हैं F one upon F two is equal to T one upon T two. और यहां पर अगर F one upon F two करना हो तो उल्टा L two upon L one लिख देंगे। भाई इनवर्सली प्रोपोर्शनल था ना, या डायरेक्टली था रूट का। तो ये आप ये टेंशन की बातचीत चल रही है, ये लॉ ऑफ लेंथ की बातचीत चल रही है, इस पे सवाल काफी आते हैं। और देख लेते हैं फटाफट लॉ ऑफ मास, है ना। तो ये जो मास की बात करते हैं ना, ये स्ट्रिंग में हम लोग यूनिट लेंथ की मास की बात करते हैं, मास पर यूनिट लेंथ। ये म्यू क्या है? मास पर यूनिट लेंथ। तो ये फ्रीक्वेंसी उसके अंडर रूट के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होती है। मास पर यूनिट लेंथ अगर बढ़ेगा तो फ्रीक्वेंसी आपकी घटेगी, ये कहानी यहां पर है। तो अब इसी में क्या कहते हैं, इस म्यू को, क्योंकि मास पर यूनिट लेंथ क्या हम जानते हैं कि density is equal to mass upon volume. अगर मैं मास की बात करूं तो v इंटू डी लिख सकते हो, और ये वॉल्यूम ले लो एक लेंथ, यूनिट लेंथ के लिए, तो वॉल्यूम लिखते हो क्या हो, pi R square H, cylindrical volume, H की जगह वन हो गया, ये रहा डी, डी का मतलब रो लिख देते हैं डेंसिटी के लिए। तो आप एम को लिख सकते हो पाई आर स्क्वायर रो, और यही बात देखिए यहां पर लिखी गई है mu equal to pi R square rho. अब इसको इसकी जगह पुट कर दीजिए म्यू की जगह, म्यू का मतलब क्या है, मास पर यूनिट लेंथ। अब यहां से दो लॉ और निकल आते हैं भाई, अगर रेडियस में चेंज करोगे दो हालचाल क्या है, और डेंसिटी में चेंज करेंगे तो हालचाल क्या है। जब भी एक चीज में चेंज किया जा रहा है बाकी चीजें कांस्टेंट रखी गई हैं, इसका ख्याल रखिएगा, वरना भसड़ मच जाएगी, समझ में ही नहीं आएगा इसके बढ़ने पे हो क्या रहा है। तो अब यहां पर अगर बाकी चीजें कांस्टेंट रखी हैं तो आप देख रहे हैं F is proportional to one upon R आ गया है। इसको लॉ ऑफ रेडियस कह सकते हैं आप। दूसरे में देखिए बाकी सब कांस्टेंट है तो अंडर रूट रो के बराबर आ जाएगा। ये डेंसिटी का आपका लॉ हो गया। इसी दो लॉ को अगली स्लाइड में बता दिया गया है, जो आप समझ भी गए हैं बड़े प्यार से। ये लॉ ऑफ रेडियस है, पीछे से ही निकला है, और लॉ ऑफ डेंसिटी यहां से निकला। बाकी पैरामीटर अगर हम लोग ने बराबर रखे हैं तो इस तरीके से इसको कर सकते हैं। एक छोटा सा numerical लेते हैं, उसको करके देखते हैं। लिखा है a wire stretched between two rigid support. ये वायर है और एक रिजिड सपोर्ट के बीच में ऐसे बंधा हुआ है। In its fundamental mode, with a frequency of 45 hertz. The mass of the wire is इतने किलोग्राम एंड लीनियर डेंसिटी इज इतने, लीनियर डेंसिटी दी है, मास दिया है। What is the speed of transverse wave on string and tension in the wire? Speed और टेंशन पूछा है। तो पहले तो हमें निकालना होगा लेंथ ऑफ द वायर, क्योंकि पर यूनिट, यूनिट मास निकालना है ना, मास पर यूनिट लेंथ निकालना है। तो यहां पर बातचीत कर लेते हैं लेंथ ऑफ वायर की। तो लेंथ ऑफ द वायर क्या होगा? Mass of wire divided by linear density. By linear density का मतलब ये बता रहे हैं एक यूनिट लेंथ की इतनी डेंसिटी है, तो मास को उससे डिवाइड कर दें, लेंथ निकल आएगी। तो यहां पर आ गया 3.5 इंटू टेन की power minus two upon four into ten की power minus two, this is 0.875 metre. ये लेंथ ऑफ द वायर है और इसके बिना हमारा <laughs> कार्यक्रम चलता नहीं। अब अगली बात करते हैं जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी की बात थी। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में ये ऑपरेट कर रहा है, तो F is equal to one upon twelve हो जाएगा, under root T upon mu या मास। मास का मतलब मास पर यूनिट लेंथ। तो यहां से टेंशन निकालेंगे अगर आप, तो T is equal to four F square L square और साथ में एम आ जाएगा। ये टेंशन निकल आया। वैल्यू सारी रख, रखने की कोशिश करेंगे। 4 फंडामेंटल में 45 की फ्रीक्वेंसी थी, लेंथ निकाला है 0.875 का स्क्वायर और मास कितना था 4 इंटू, तो यहां पर बेटा देखिए मास पर यूनिट लेंथ है, तो मास कितना रहा, आ, मास था 3.5 इंटू टेन की पावर माइनस टू और लेंथ कितनी थी इसकी, लेंथ निकालिए 0.875। ये इसका कार्यक्रम है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा 248.1 न्यूटन। तो ये पहला आंसर आ गया कि टेंशन कितना है इसके अंदर। अब हम बात कर रहे हैं इसकी speed of transverse wave, speed of transverse wave. तो इसको क्या लिखते हैं, v is equal to F lambda. तो फ्रीक्वेंसी 45 थी या एफ लिख दीजिए यहां, और लेमडा की वैल्यू कितनी थी, 2L। फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी में लेमडा की वैल्यू 2L, आप जानते हैं ना, यहां पर जब फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी होगी तो ये लेंथ के बराबर लेमडा बाई 2 होगा, तो लेमडा की वैल्यू 2L होगी। तो यहां पर F इंटू टू एल की बातचीत आ गई। F है 45 इंटू 2 और लेंथ ऑफ द वायर है 0.875। तो ये वैल्यू आ गई 8.75 मीटर पर सेकंड। ये आपका सेकंड आंसर आ गया बेटा। तो इसको आप नोट कर सकते हैं, फिर मैं आगे की बातचीत करूँगा और अगला सवाल करूँगा। तो इसको आप नोट कर लीजिए, ये क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट है और आपको आने चाहिए। चलिए अगली बातचीत देखते हैं। A string on a musical instrument is 50 centimetre long and its fundamental frequency is 270 hertz. पहले 50 सेंटीमीटर था, 270। Calculate the length of the string if the desired frequency 100 hertz की चाहिए हमको। तो लेंथ और फ्रीक्वेंसी में length of law of length क्या था, हम जानते थे F is proportional to 1 upon L। तो यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो L2 upon L1 की वैल्यू F1 upon F2 हो जाएगी। इसके हिसाब से अगर मुझे L2 निकालना है तो L1 into F1 upon F2 होगा। L1 था 50, ये रहा 270 और बाकी रहा ये यहाँ पर ये जो फ्रीक्वेंसी है ये 1000 हर्ट्ज है बेटा। तो इसको आप मेंशन कर दीजिए 1000 हर्ट्ज। अब इसको सॉल्व करेंगे, ये आ जाएगा 13.5 सेंटीमीटर। ये आपका आंसर रहा। इसको नोट कर लीजिए, हर वन थाउजेंड हर्ट्ज करके, जैसे आपका इस तरह से आंसर निकल जाए। एक क्वेश्चन और करेंगे, ऐसे क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं आपसे क्योंकि इसमें ज्यादा कैलकुलेशन नहीं होता, लॉजिक आपको या कॉन्सेप्ट आपको पता होना चाहिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। The tension in a piano wire is 10 newton. ये टेंशन दे रखा है। What should be the tension in the wire to produce a note of double the frequency? तो हम जानते हैं फ्रीक्वेंसी और टेंशन में ये रिश्ता होता है, यानी F1 upon F2 कर देंगे तो root T one upon root T two आ जाएगा। यहां से F किया, F2 double F हो गया है। पहले टेंशन था 10 न्यूटन का, अब हमें T2 यहां पर निकालना है, तो सॉल्व कर लीजिए। T2 की वैल्यू क्या हो जाएगी, वन अपॉन चार इधर, और ये 40 न्यूटन, 40 न्यूटन आपका आंसर आ गया। इस तरह से क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन क्या है, कोई कैलकुलेशन नहीं मांग रहे हैं, लेकिन आए बिना नहीं हो पाएँगे, कॉन्सेप्ट तो पता होना चाहिए। तो इसको नोट कर लीजिए, आगे की चर्चा हम लोग करते हैं। तो मेरे ख्याल से आपने नोट कर लिया होगा। आगे देखते हैं। देखिए आगे क्या है कि standing waves in a string fixed at both ends. ये वही कहानी कि एक स्ट्रिंग को हम लोगों ने दोनों एंड पर बाँध दिया है, तो नोड नोड यहाँ बन नहीं है, बाकी कुछ भी बने। हमने भी चर्चा की थी, देखा था कि भाई इसके बीच का लेंथ अगर L है तो L की value n lambda by two से हो सकती है, क्योंकि नोड हो सकता है कोई ना बने या n nodes बने। तो इसी से देखिए n L equal to n lambda by two, n की वैल्यू ये लिखी हुई है और लेमडा इसी से निकाल लिया, टू एल अपॉन एन आ गया। अब फिर फ्रीक्वेंसी निकाल दी, फ्रीक्वेंसी क्या होता है, we upon lambda, तो v की वैल्यू v रही, लेमडा की value two L upon N, ये ऊपर चला गया।
यानी इससे निकलने वाली जो फ्रीक्वेंसी है इस समय, इसमें n की वैल्यू पुट करते जाएँगे, one V upon two L, two V upon two L, three V upon two L, ऐसे निकलती चली जाएगी। तो ये फॉर्मूला हमारा इंपॉर्टेंट हो गया है। और आ, ये देखते हैं क्या क्या कौन कौन सी फ्रीक्वेंसी निकालेगा। ये लिखा है this relation gives the expression for the natural frequency of vibration. किस किस फ्रीक्वेंसी के वाइब्रेशंस होंगे, N V upon two L. अच्छा, Modes of Vibration इसी की चर्चा करते हुए आगे बढ़ रहे हैं कि भाई इस वायर में Modes of Vibration क्या होंगे। मोड्स का मतलब फर्स्ट हार्मोनिक क्या बन रहा है। भाई पहले मोड में आप देखेंगे ऐसी चर्चा हो सकती है कि भाई ये इसके बीच में नोड नोड बना और एक एंटी नोड तो आएगा ही, इस तरह से Vibration हो गए, Mode of Vibration बोल रहे हैं। अगले में ऐसा हो सकता है कि इसी में एक नोड बीच में भी बन गया है, तो आप ऐसे बना देंगे इसकी कहानी। ये देखिए एक नोड यहाँ भी आ गया है, ये नोड, ये नोड और एंटी नोड यहाँ, एंटी नोड यहाँ। तो ये Mode of Vibration, इसकी हम लोग चर्चा कर रहे हैं, मीनिंग क्या है Mode of Vibration की। चलिए देखते हैं Mode of Vibration को। तो यहाँ देखिए करीबन आपको, अ, फोर्थ हार्मोनिक तक दिखाया गया, जैसे फर्स्ट हार्मोनिक पहला मोड, दूसरे मोड में सेकंड हार्मोनिक या फर्स्ट ओवरटोन जैसा हम लोग कहते आए हैं, फिर ये थर्ड हार्मोनिक, सेकंड ओवरटोन, ये फोर्थ हार्मोनिक और आप कह देंगे थर्ड ओवरटोन। तो यहाँ पर देखते हैं क्या-क्या फ्रीक्वेंसी हमारे सामने निकलती हैं। तो पहले के लिए हम लोग जो फ्रीक्वेंसी निकाल चुके थे वही इक्वेशन इस्तेमाल कर सकते हैं, F one is equal to N V upon two L. तो एन की वैल्यू वन रख दोगे तो ये देखिए F one is equal to V upon two L आ जाएगा। या यहाँ दिखाया है कि भाई इस सिचुएशन में ये लेमडा बाई टू है, तो इसकी बात करो तो लेमडा बाई टू बराबर एल हो गया, लेमडा बराबर टू एल हो गया, और फ्रीक्वेंसी हम जानते हैं वी अपॉन लेमडा, तो लेमडा की जगह टू एल रख दो तो वी अपॉन टू एल हो गया। दिस इज फर्स्ट हार्मोनिक की कहानी। तो इतना करने की जगह जो फॉर्मूला पहले पकड़ा था उसी का इस्तेमाल कर लीजिए। तो पहली फ्रीक्वेंसी आ गई F one is equal to V upon two L. अब सेकेंड हार्मोनिक को देखते हैं क्या आ रहा है। ये है सेकेंड हार्मोनिक, यहाँ पर आप देख रहे हैं लेमडा बाई टू और लेमडा बाई टू लेमडा आ गया है। तो ये देखिए एल बराबर लेमडा टू लिख दिया है, कैसे हो गया, दो लेमडा बाई टू थे। और चाहो तो सीधे फॉर्मूला यूज कर लो, N V upon two two L, N की वैल्यू दो पुट कर दो, याद है ना, ये देखिए फॉर्मूला, इसमें एन की वैल्यू अगर टू पुट कर देंगे तो वैल्यू आ जाएगी F is equal to two into V upon two L. और वी अपॉन टू एल क्या था, पहली फ्रीक्वेंसी, तो टू एफ वन यहाँ पर चीजें मिल गई, आप समझ पाए होंगे। तीसरी पुट कर दोगे तो ऐसी तीसरी मिल जाएगी।
है ना, ये थ्री एफ वन लिख दो यहाँ, तीसरी मिल जाएगी। तो आप क्या देख रहे हैं, यहाँ जो फ्रीक्वेंसी मिल रही है वो पहली फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का ही 1 2 3 4 मल्टीपल मिल रही है। सारे हार्मोनिक्स मिल रहे हैं 1 2 3 4 ऑड इवन दोनों। ये बात आपको यहाँ मेंशन कर दी गई है, देखिए कि जो है सभी हार्मोनिक्स आपको मिल रहे हैं, all harmonics odd as well as even, क्योंकि फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का मल्टीपल 1 2 3 4 आपको मिलता चला जा रहा है। ये जो नोट्स बनाए जाते हैं, ये फ्रीक्वेंसीज जो आपकी सितार में होती है या वायलिन में, इससे आप जो है सारे गमा पा जो निकालते हैं, सारे सरगम निकाल सकते हैं, क्योंकि सारे हार्मोनिक्स मिल रहे हैं। तो ये जो आप सुने होंगे कि सितार बहुत ही गजब इंस्ट्रूमेंट होता है, क्योंकि उससे सरगम पूरी निकल आती है। और हम लोग Vibration की बात कर चुके हैं, जो आपका हारमोनियम होता है वो भी सॉलिड आइटम होता है, क्योंकि उससे भी सरगम पूरी निकलती है। और आप देखे होंगे जो गायक लोग हैं, जो रियाज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, वो हारमोनियम पे करते हैं, क्योंकि वहाँ सरगम बहुत क्लियरली निकलती है। आप समझ पाए होंगे, अधिकतर लोगों के बीच में देखा होगा गाना वाना जब बनाते हैं तो हारमोनियम लेके बजाते हैं, इससे कि वो सरगम को सेट कर सकें। खैर, तो ये हार्मोनिक यहाँ पर सारी निकल रही जो आप देख पाए हैं। चलिए अगली बात करते हैं, एक numerical लेते हैं, इसको करने का प्रयास करते हैं। लिखा a string fixed at both ends has consecutive, consecutive लिख रहा है, यानी एक एन है तो दूसरा n plus one. Standing wave modes for which the distances between adjacent nodes are 18 centimeter and 16 centimeter respectively. क्या कहानी है, दो फिगर बनाते हैं, एक मैं ऐसे दिखा रहा हूँ, ये कुछ हार्मोनिक होगा और इसके बीच में डॉटेड लाइन बना देता हूँ ऐसे। तो एक कहानी मान लीजिए इसमें एन लूप्स बन रहे थे टोटल, तो इसके बीच का बोल रहा है कि 18 सेंटीमीटर है कंसेक्यूटिव नोट्स के बीच का डिस्टेंस, एडजेसेंट नोट्स ये मतलब। और दूसरा देखिए कंसेक्यूटिव स्टैंडिंग वेव, तो ये एनथ लूप्स बने तो अगले बन रहे होंगे एन प्लस वन। कंसेक्यूटिव का मतलब एक है तो दूसरा उसके जस्ट बाजू वाला अगला। तो यहाँ पर आपने फिर से वेव बनाई ऐसे, डायग्राम थोड़ा समझ लीजिएगा, ये एन प्लस वन लूप्स हैं क्योंकि कंसेक्यूटिव की चर्चा की थी, और ये डिस्टेंस कितना यहाँ पर है 16 सेंटीमीटर। ये क्वेश्चन ने हमको बोल रखा है। पहली सिचुएशन में क्या है, 18 सेंटीमीटर एक की लेंथ है, तो एन लूप्स हैं, तो 18 into N is equal to L, इससे कितना आ गया 16 into N plus one is equal to L.
भाई 16 लूप्स हैं ऐसे, तो 16, 16 एक का डिस्टेंस है 16 इंटू एन प्लस वन, इसकी लेंथ के बराबर हो गए। लेंथ क्या है, इस स्ट्रिंग की लेंथ है जो दोनों केस में सेम है। अब इन दो-, दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लीजिए। Solve, solve 1 and 2 and get, solve कर लेंगे तो बहुत आराम से n बराबर 8 एंड l बराबर 144 सेंटीमीटर निकाल लेंगे। तो पहले का आंसर ये, क्योंकि उन्होंने पूछी थी मिनिमम लेंथ, देखिए what is the minimum possible length of the string, this is the answer of the first one. Minimum possible length कितनी है, 144 सेंटीमीटर। दूसरी चीज समझने का प्रयास करते हैं कि हमसे क्या पूछ रहे हैं। If the tension is 10 newton and the linear mass density 4 gram per metre, what is the fundamental frequencies? तो देखिए यहां पर जो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसीज का जिक्र करते हैं, फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी, तो उसमें हमारा L is equal to lambda by 2 होता है, यानी लेमडा बराबर टू एल होता है, यानी ये हो गया 288 सेंटीमीटर बराबर 2.88 मीटर। ये लेमडा की वैल्यू हमने यहां पर निकाली है। अब देखिए आगे की बात करते हैं, ये L था ना, ये 144 यहां से रखा है, two into one forty four, two eighty eight centimetre. अब फंडामेंटल में तो कहानी ऐसी रहती है, इस तरह से Vibration हो रहे होंगे फंडामेंटल में, तो नोड नोड और ये बीच का लेमडा बाई टू जो कि L के बराबर है। ये फोटो आप समझ गए होंगे। वेलोसिटी की बात करें तो वेलोसिटी क्या हो जाती है, T अपॉन म्यू, या जिसे मास पर यूनिट लेंथ बोलते हैं। टेंशन थी 10 की, मास पर, पर यूनिट लेंथ कितनी है, 4 ग्राम की जगह किलोग्राम कर दो, तो ये वैल्यू हो गई 50 मीटर पर सेकेंड। तो एक पूछा था what is the fundamental frequency, अभी नहीं निकाली, वेलोसिटी निकाली है। तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी कितनी रही, F is equal to V upon lambda. V है 50 सेंटीमीटर और ये है 2.88 लेमडा, तो वैल्यू हो गई 17.36 हर्ट्स। ये देखिए आपका आंसर आ गया। इस तरह से एक अच्छा सवाल और अच्छे कॉन्सेप्ट को क्लियर करता है। नोट कर लीजिए, फिर अगली बात करेंगे। मेरे ख्याल से आपने अब तक नोट कर लिया होगा। तो अगली बातचीत हम लोग देखते हैं, जहां पर क्या किया जाएगा, जो स्ट्रिंग ली जा रही है उसको एक तरफ तो बांधा गया है, लेकिन दूसरी तरफ हमने यहां पर ओपन छोड़ दिया है। जब उसको ओपन छोड़ दिया तो यहां बनेगा एंटी नोड और ये बंधा है तो बनेगा नोड। ये कहानी मतलब इस तरह से Vibration हो सकते हैं।
पहला Vibration कुछ इस तरह का हो जाएगा, एंटी नोड से जो बन रहा है, जो आप फोटो देख पा रहे होंगे, पहला फंडामेंटल। बाकी और भी हो सकते हैं, ऐसे भी हो सकता है कि ये ऐस इस तरह से बन जाए, ऐसे, यानी एंटी नोड यहां बनना है कुल मिला के और नोड यहां बनना है। एक नोड हो सकता है, बीच में कई सारे नोड हो सकते हैं। तो आपने देखा कि ये इक्वेशन हो जाती है स्टैंडिंग वेव की, इसका एम्पलीट्यूड एंटी नोड पर मैक्सिमम करना है। तो कहां कहां एंटी नोड मिलेंगे हमें, प्लस माइनस वन के बराबर कर दो इसको, तो ये के एल बराबर दिस वैल्यू आ जाती है प्लस माइनस वन के बराबर, ये एंगल को इसके बराबर करने पर एन की वैल्यू जीरो वन टू। अब इसी से के होता है टू पाई बाई लेमडा, तो वहां टू पाई बाई लेमडा आप इस्तेमाल कर लो। ये देखिए टू पाई बाई लेमडा, ये के की वैल्यू होती है, प्रोपोगेशन कांस्टेंट या एंगुलर वेव नंबर। और इसी से सॉल्व करके देखिए लेमडा आ गया, और लेमडा को आप लिख सकते हैं v is equal to F lambda होता है, तो लेमडा we by F यहां। अब यहां से आपने फ्रीक्वेंसी निकाल ली है, यही हमको चाहिए थी। तो फ्रीक्वेंसी की वैल्यू कितनी मिली, एफ बराबर two N plus one four L into V. ये फ्रीक्वेंसी कब की है, जब एक एंड पर वो बंधा है और दूसरे पर खुला है, ओपन कह लीजिए। और ये क्लोज तो नहीं बोल रहे हैं, नोड मतलब ये समझ लीजिए, ये ओपन एंड है और वो बंधा हुआ एंड है। और एन की वैल्यू 0 1 2 3 4 रखेंगे। 0 जब रखोगे तो पहली फ्रीक्वेंसी v upon four L मिल रही है। अगर आप 1 रखेंगे तो three V upon four L मिल रही है। ऑड मल्टीपल आ रहे हैं, टू एन प्लस वन तो ऑड मल्टीपल देता है। अब इसी में देख लेते हैं क्या क्या फ्रीक्वेंसी मिल रही है इस कहानी में। ये अगली कहानी उसी की है। और इसमें देखिए यहाँ डायग्राम बना है, फर्स्ट हार्मोनिक ऐसा है, सेकंड हार्मोनिक ऐसा है, थर्ड हार्मोनिक ऐसा है। तो ये third harmonic, sorry first harmonic, ये थर्ड हार्मोनिक और ये आपका फिफ्थ हार्मोनिक, और ये फर्स्ट ओवरटोन, ये सेकंड ओवरटोन। क्योंकि 1 3 5 मिल रहे हैं ना, तो फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी का जो मल्टीपल होता है उसको हार्मोनिक बोलते हैं। तो पहला मिला तो फर्स्ट हार्मोनिक, फिर तीसरा, तीसरा मल्टीपल मिल रहा है तो थर्ड हार्मोनिक बोल रहे हैं। ये सब हम बता चुके हैं इन लेक्चर्स में, शुरुआत से देखेंगे, सब समझेंगे, मजा आएगा। द फंडामेंटल फ्रीक्वेंसी जो ऑब्टेन्ड हुई एन बराबर 0 पुट किया इस इक्वेशन में, एन जीरो तो वी अपॉन फोर एल, ये देखिए वी अपॉन फोर एल। फिर आपने एन बराबर पुट किया 1, ऑड मल्टीपल मिलना है, three V upon four L, पहले का 3 गुना, दूसरे वाले का 5 गुना, 7 गुना, तो third harmonic, fifth harmonic, seventh harmonic. तो इसमें जो फ्रीक्वेंसीज मिल रही हैं ये देखिए ऑड हार्मोनिक्स हैं, सारी हार्मोनिक्स नहीं है। तो you will get only odd harmonics. इस तरह से यहां कहानी होती है। और ये ऑड हार्मोनिक्स वाली बात याद रखनी है जो हमारे सामने है। अगर एक एंड पर ये बंधा है और एक एंड इसका खुला हुआ है, ये बात भी आपकी समझ में आ जाती है। अब अगला टॉपिक क्या है कि दो स्ट्रिंग लेंगे जो कि अलग-अलग हैं, उनको जोड़ देंगे, फिर देखेंगे क्या हो रहा है। तो यहां पर हम लोगों ने क्या किया, vibration of composite strings. Composite का मतलब एक जो स्ट्रिंग है वो कोई और मटेरियल की है, इससे बांध दिए दूसरी, तो ये मटेरियल ए, ये मटेरियल बी, अब इसको प्लग करके छोड़ा है तो कैसे Vibration होंगे। तो जो बात ध्यान रखनी है उसमें क्या बात ध्यान रखनी है, पहली बात ये ध्यान रखनी है कि इनमें जो, जो ए या बी है, फर्स्ट और सेकंड, इसमें जो Vibration बनेंगे, क्योंकि फ्रीक्वेंसी तो दोनों वायर में सेम रहनी है, ऐसा थोड़ी इस वायर में अलग फ्रीक्वेंसी हो इस वायर में अलग हो, फ्रीक्वेंसी will be same, क्योंकि एक ही जैसा Vibration आएगा। अब वो फ्रीक्वेंसी होगी कौन सी, वो या तो इसके हार्मोनिक के पकड़ेगा जो इंडिपेंडेंटली हो सकती है एक वायर का, या इसके हार्मोनिक का। तो इन दोनों वायर के जो इंडिपेंडेंट हार्मोनिक्स बनते हैं उनमें से कोई एक हार्मोनिक यहां बन जाएगा और वो फ्रीक्वेंसी दोनों के लिए सेम रहेगी। तो क्योंकि फ्रीक्वेंसी एक वायर में दोनों के लिए सेम होनी है, ये बात देखिए यहां लिखी है, any one harmonic of both the independent strings S one S two. और यहां देखिए तो ये क्योंकि फ्रीक्वेंसी दोनों में सेम होनी है इसलिए इसको फ्रीक्वेंसी लिख दिया एक्स अपॉन टू है। ये एक्स क्या है, एक्स लूप पहले में बन रहे हैं और वाई लूप्स दूसरे में बन रहे हैं, तो फ्रीक्वेंसी क्या हो गई X upon two L one under root T upon M one, इसका हो गया सेकंड वाले वायर का Y upon two L two under root T upon M two. X upon Y का रेशियो निकाल लिया। एक्स वाई क्या है, X loop in the first string, Y loops in the second string. ये L one upon L two हो गया under root M one upon M two, M one upon M two, M one M two क्या है, मास पर यूनिट लेंथ, ये ध्यान रखिएगा। इसी को लिख सकते हैं डेंसिटी इंटू एरिया। ये फॉर्मूला हमारे लिए काम का है, इसी पे सवाल, इस रिलेशन से सवाल बनते हैं। आइए सवाल भी कर लेते हैं। तो आइए अगली चीज इसी पर बेस्ड एक क्वेश्चन करते हैं, जैसे हमें थोड़ी सी क्लैरिटी और अच्छी हो जाए। लिखा है figure shows an aluminium wire of length 60 centimetre, ये एल्युमिनियम है 60 सेंटीमीटर का, joint to a steel wire of length 80 centimetre, ये स्टील वायर है जो 80 सेंटीमीटर का है, इससे ज्वाइन कर दिया गया है। Stress between two fixed supports, the tension produced is 40 newton, tension कितनी है, 40 न्यूटन की है। The cross sectional area of the steel wire is 1 millimetre square, तो इसका जो स्टील वायर का क्रॉस सेक्शन एरिया है 1 मिलीमीटर स्क्वायर है, and that of aluminium wire is 3 millimetre square. तो मैं एल्युमिनियम के लिए लिख देता हूं 3 millimetre square. What could be the minimum frequency of a tuning fork which can produce standing waves in the system with the joint as a node?
Joint as a note. The density of aluminium is, जो डेंसिटी एल्युमिनियम की है वो है 2.6 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब एल्युमिनियम की है, सॉरी मैं इसका लिख गया है तो ये एल्युमिनियम का इधर लिखो, और ये है 2.6 ग्राम पर सीसी, और ये है आपकी स्टील की 7.8 ग्राम, ये सेंटीमीटर क्यूब होगा तो पर सीसी, और लेंथ आपको पता ही है 80 सेंटीमीटर, और इसकी लेंथ आपको पता ही है 60 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हम जानते हैं फ्रीक्वेंसी दोनों वायर में एक ही रहनी है। मान लेते हैं कि इसका पी, पीएथ हार्मोनिक इसके क्यूएथ हार्मोनिक से कोइंसाइड कर रहा है। मैं लिख देता हूं कि let pth harmonic coincide of steel wire coincides with qth harmonic of aluminium wire. यानी इसमें समझ लीजिए पी लूप्स बन रहे होंगे, इसमें क्यू लूप्स, लूप्स बन रहे होंगे, ऐसी स्थिति है। तो अब फ्रीक्वेंसी सेम होनी है तो क्या लिख देंगे, P upon twelve length of steel wire under root tension upon M आता है तो एम की जगह रो एस और स्टील वायर का एरिया, और यही चीज हो जाएगी Q upon two L, aluminium wire, tension दोनों में एक ही है, rho aluminium area of aluminium, क्योंकि फ्रीक्वेंसी सेम होगी इन बोथ वायर। ये हम समझा चुके हैं आपको कि फ्रीक्वेंसी कहीं नहीं जा रही है। ठीक है, अब यहां पर हम वैल्यू रखेंगे, कैलकुलेशन करेंगे तो P अपॉन Q हमको निकालना है, तो ये आ जाएगा L S upon L A under root rho A A A upon rho S into A S. Value put कर दीजिए 80 अपॉन 60, रो ए 2.6 इंटू 3 अपॉन 7.8 इंटू 1, और ये वैल्यू आ जाएगी 4/3। ये क्या आया, P upon Q। अब हम जान, हमें निकालना यही है minimum frequency of a tuning fork. तो मिनिमम फ्रीक्वेंसी ट्यूनिंग फॉर्क का मतलब है कि एन मिनिमम इसके लिए क्या होगी, तो इसके लिए एन मिनिमम वही होगी, यानी कि P4 ले लो, Q3 ले लो, ये मिनिमम है। अदरवाइज अगला में जाएंगे तो इसका मल्टीपल लेना पड़ेगा। तो मिनिमम एन क्या लिखेंगे, मिनिमम एन या एन मिनिमम स्टील वायर में, स्टील वायर में फोर्थ हार्मोनिक ये मिनिमम है, और या फिर एल्यूमिनियम वायर में थर्ड हार्मोनिक। ये देखिए P की वैल्यू चार, Q की वैल्यू तीन, ये मिनिमम वैल्यू हो सकती है। मैक्सिमम के लिए अगला वन से मल्टी, टू से मल्टीप्लाई करो तो आठ अपॉन नौ, वो हमें मिनिमम चाहिए। तो ये हो गई स्टील वायर के लिए चार हार्मोनिक। इसी की वैल्यू निकाल लो यहां पर, तो एन मिनिमम क्या रहा स्टील के लिए, P upon two L steel under root tension upon rho S into A S. तो P की वैल्यू है four, two into zero point eight, फिर डिवाइड कीजिए चालीस। अब यहाँ पे एसआई सिस्टम में यहाँ पे रेशियो था तो चेंज नहीं किया था। सेवन पॉइंट एट इंटू टेन की पावर थ्री इंटू वन इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स। अब इसको सॉल्व करोगे तो ये वैल्यू मिल जाएगी आपको वन सेवेंटी नाइन हर्ट्स, और ये आपका आंसर आ गया। तो इस तरीके से इसको आप कर सकते हैं, आप इसको नोट करिए, फिर अगली बातचीत हम लोग करते हैं। अच्छा सवाल था जो कॉन्सेप्ट क्लैरिटी आपको कराता है कि आखिर घटना घट क्या रही है। थोड़ा पकड़ के रखिएगा, सारे सवाल आप सही करने वाले हैं। तो मेरे ख्याल से आप इसको नोट कर पाए होंगे। चलते हैं एक कदम और आगे। अच्छा रह गया नीचे, ये थोड़ा सा ऊपर, इसको भी नोट कर लीजिए, फिर हम लोग अगली, अगले बातचीत का कार्यक्रम बनाएंगे। अगली बात पर आते हैं, स्पीड ऑफ वेव की बात कर रहे हैं। Speed of transverse wave in a stretched string, ये एक stretched string है, इसमें स्पीड ऑफ ट्रांसवर्स वेव क्या होती है, तो ये पकड़ के रखिए, v is equal to T upon mu. Mu वही क्या है, क्या है, linear mass, mass per unit length, ठीक। अब इसी म्यू को देखिए लिख लिया, वॉल्यूम को लेंथ से डिवाइड कर दीजिए, यूनिट लेंथ का मास, यूनिट लेंथ का वॉल्यूम मिल गया इनटू डेंसिटी, तो ये हो गया पाई आर स्क्वायर रो। इसकी जगह ये वैल्यू डाल दीजिए, v is equal to T upon pi square rho. और इससे हमें ये दिखाई पड़ रहा है कि वेलोसिटी एक तो टेंशन पे डिपेंड करती है और डेंसिटी पर डिपेंड कर रही है, रेडियस पे भी कह सकते हैं, इन चीजों पे डिपेंड कर रही है। यही बात अगली चीज में लिखी जाएगी कि अब टेंशन के लिए कोई मान लो तार ले रखे हो, ऐसे कोई भार लटका दिए इस पे एमजी, तो यही इसके अंदर टेंशन प्रोड्यूस कर देता, वहां से ले लेना। The speed of wave along a stretched ideal string depends only on the tension and the linear mass density. ये देखिए टेंशन और लीनियर मास डेंसिटी, इन दोनों चीज पर we depend कर रहा है और किसी चीज पर speed of transverse wave string में नहीं डिपेंड कर रही है। And does not depend on the frequency of the wave.
वेव की फ्रीक्वेंसी कितनी है इससे स्पीड ऑफ वेव पर कोई फर्क नहीं पड़ता दिखता। खैर, और यहाँ से फिर लेमडा निकालेंगे तो लेमडा वी अपॉन एफ हो जाता है, आराम से इसको कर पाएँगे। आइए एक दो सवाल लगाते हैं तो इससे क्लैरिटी एक अलग लेवल की बन सकती है। तो two strings one and two are taut, ये दो तरह की स्ट्रिंग्स हैं जो बांधी गई हैं। As shown in the figure such that the tensions in both string is same, दोनों में टेंशन सेम है। मास पर यूनिट लेंथ जो टू का है वो वन से बड़ा है, यानी mu two is greater than mu one. Explain which string is denser for a transverse travelling wave. देखिए डेंसर किसे बोलेंगे, जिसमें वेलोसिटी ज्यादा हो। अगर हम यहाँ पर ये निकाल पाए कि v1 is greater than v2 तो ये फिर डेंसर हो जाएगा, सॉरी डेंसर में वेलोसिटी कम तो ये डेंसर हो जाएगा। तो ये समझाने के लिए एग्जाम्पल लिया होगा क्या मुझे नहीं पता। तो डेंसर मीडियम में वेलोसिटी कम, रेयरर मीडियम में वेलोसिटी ज्यादा, ये कहानी यहाँ बनेगी। हम जानते हैं वेलोसिटी डिपेंड करती है टेंशन अपॉन म्यू पर, और टेंशन सेम है तो one upon under root mu पर डिपेंडेंसी हो गई। अब हम जान पा रहे हैं कि म्यू टू की वैल्यू म्यू वन से ज्यादा है, given in question according to question. इसी का उल्टा कार्यक्रम हो जाएगा, इसका मतलब वेलोसिटी ऑफ टू हमारी कम हो जाएगी। तो ये हमारा आपका डेंसर मीडियम आ गया, क्योंकि इसकी वेलोसिटी आपकी कम है। आसानी से हो गया, थोड़ा लॉजिक लगता है बस। तो इसको कर लीजिए। अगला सवाल करते हैं हम लोग, बड़ी अच्छी तरीके से समझ पाएँगे आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। इस क्वेश्चन को देखते हैं और यहाँ लिखा one end of twelve metre long rubber tube, ये बारह मीटर की इसकी लम, बारह सेंटीमीटर की लंबाई है, ए बी की रबर ट्यूब है, with a total mass of point nine, इसका मास जो है जीरो पॉइंट नाइन केजी है। Is fasten to a fix support, ये फिक्स सपोर्ट ए से ऐसे बंधा हुआ है। एक cord attach to the other end, इसमें कॉर्ड अटैच है अदर एंड से, ओवर ए पुली जा रही है, and supports an object with a mass of five KG, या पाँच किलोग्राम का मास आपने लटका रखा है। द ट्यूब इज स्ट्रक, इस ट्यूब को आपने ऐसे टूइंग कर दिया है, struck to a transverse blow at one end, इस एंड पर ए पे ठक से हिला दिया। तो पूछ रहा है find the time required for the pulse to reach the other end, B A से बी जाने में कितना ये पल्स समय लेगी। वेलोसिटी निकालेंगे, उससे हम टाइम वगैरह कैलकुलेट कर लेंगे। आइए देखते हैं। देखिए यहाँ पर कितना टेंशन इस रबर में होगा, टेंशन तो ऐसे होगा ना, इसी के बराबर ये कितना लग रहा है एमजी के बराबर, तो टेंशन की वैल्यू कितनी हो गई एमजी।
मास 5 है, 9.8 से मल्टीप्लाई कर दो, 49 न्यूटन यहाँ निकल आया। मास पर यूनिट लेंथ क्या है? मास पर यूनिट लेंथ किसका? रबर का, क्योंकि रबर ट्यूब की बात कर रहे हो। तो रबर ट्यूब में क्या रहा? म्यू हो गई वैल्यू, मास है 0.9 किलोग्राम और लेंथ है 12, 0.075 kilogram per metre. Speed of wave in tube, speed of wave in rubber tube, तो स्पीड होती है v is equal to under root T upon mu. ये रहा 49, म्यू है 0.075, कैलकुलेट करेंगे 25.56 मीटर पर सेकेंड आ गया। वेलोसिटी मिल गई, डिस्टेंस कितना चलना है 12 मीटर, टाइम आ गया, speed equal to distance upon time. अब यहाँ पर आपने क्या पकड़ा? रिक्वायर्ड टाइम, तो रिक्वायर्ड टाइम क्या रहा? T is equal to A B upon V, speed is equal to distance upon time, time is equal to distance upon speed. तो ये ए बी, ए बी था 12 मीटर, स्पीड ऊपर 25.56 निकाल दिए हैं, तो 0.47 सेकेंड। ये देखिए आपका आंसर आ गया है। मतलब ये जो पल्स आपने ए पर हिट की थी ये बी तक पहुँचने में 0.4 सेकेंड का वक्त लेगी। इंटरेस्टिंग सवाल, लेकिन आप अगर ऐसे सवाल समझेंगे तो बहुत बीहड़ सवाल तो आते नहीं है NEET में। NEET में तो ऐसे आते हैं जो आराम से आप कर पाएँ, बशर्ते उसका ज्ञान हो आपको और स्पीड से कर पाएँ। तो चलिए इसको नोट कर लीजिए, फिर आगे की बात हम लोग करते हैं। तो उम्मीद है आपने इसको नोट कर लिया होगा बेटा। तो आ जाता है, अब समय हो जाता है 3 क्वेश्चन चैलेंज का, और post your answers in comment section. ये जो ये जो इसमें 3 क्वेश्चन का चैलेंज आपको दे रहा हूँ, ये आज के लेक्चर पर ही बेस्ड है। तो अगर आपको ये लेक्चर अच्छी तरह समझ में आ गया है तो तीनों क्वेश्चन होने चाहिए। अगर आप उस क्वेश्चंस को कर रहे हैं और कोई फंस रहा है तो आप रिफर कर लीजिए लेक्चर को अगेन, तभी लेक्चर का जब समझ में आएगा तभी तो फायदा होगा ना। तो इसलिए कि कहीं अटक रहे हैं तो लेक्चर दोबारा रिफर कर लीजिए उस पोर्शन को, फिर सवाल करिए, और जो आंसर आए उसको पोस्ट कीजिए आप कमेंट सेक्शन में। इसका पूरा डिटेल जो आंसर है वो मैं आपको Arvind Academy Telegram चैनल पर, Arvind Academy NEET Telegram channel पर आपको दे दूँगा। तो post your answers in comment section. For answers join Arvind Academy NEET Telegram channel, link दिया है डिस्क्रिप्शन के अंदर। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, मैं 5 सेकंड का वक्त दे रहा हूँ, पॉज करके करने की कोशिश करें आप। तो 5 सेकंड आप ले लें और इसको करने की कोशिश करें। ये क्वेश्चन नंबर 1 था, तो मेरे ख्याल से 5 सेकंड अब तक हो गए होंगे। ये चैलेंज नंबर 1 था। अब आ जाता है चैलेंज नंबर 2।
This is challenge number two. इसके लिए भी पांच सेकंड दे रहा हूं जिसे आराम से आप नोट कर सकें। तो ये पांच सेकंड का वक्त ले लीजिए जिससे आप इसको शांति से पॉज करें और नोट करें। मेरे ख्याल से आप कर पाए होंगे। आंसर्स निकालिएगा जरूर, तभी आपका सिलेक्शन में मजा आएगा, क्योंकि जब तक सवाल नहीं निकलेंगे आपसे ना, रामायण कितना भी पढ़ लो लेकिन रामायण में बताई गई अच्छी बातें जब तक फॉलो नहीं करोगे तब तक जीवन में कोई परिवर्तन नहीं आएगा। खैर, तो ये तीसरा नंबर आपके सामने, पांच सेकंड यहां भी ले लीजिए और इसको आप करने का प्रयास कीजिए। मेरे ख्याल से आपने किया होगा। और इस तरह से ये अगर आप चाहते हैं कि फिजिक्स आसान भाषा में आपको समझ में आए, वीडियो देख के आपके numerical निकलने लगे, तो झट से Arvind Academy NEET channel को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर टॉप क्वालिटी कंटेंट। आसान भाषा में फिजिक्स आपको पढ़ाता हूं मैं और पढ़ाता रहूंगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर कीजिएगा। पसंद आने पर तो Arvind Academy NEET channel को सब्सक्राइब करेंगे ही। और हाँ, इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो Arvind Academy NEET Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, और आप पीडीएफ इस्तेमाल करके नोट्स बना लीजिए। Thank you very much, wish you all the best.